दोस्तों, क्या आपको भी घुटने में दर्द है? क्या आप भी बहुत ज़्यादा खेलते हैं या एथलीट हैं या फिर आप बहुत ज़्यादा मॉर्निंग वॉक करते हैं? वॉकिंग करने के समय में बहुत ज़्यादा दर्द होता है आपके घुटने में, कभी-कभी तो स्वेलिंग भी हो जाता है। अगर अर्लियर स्टेज में ऐसा हुआ है तो हो सकता है कि आपको meniscus tear हुआ हो। बहुत सारे लोगों ने यह कमेंट किया था कि सर मेरा meniscus tear हुआ है, ग्रेड 1 है, ग्रेड 3 है या ग्रेड 2 है। तो और बहुत सारे महिलाएं भी यह कमेंट की हैं कि सर मेरे घुटने का गद्दी फट गया है। तो आज की वीडियो में हम यही बताएंगे कि meniscus tear क्या होता है, घुटने का गद्दी का फटना क्या होता है और ऑस्टिओआर्थराइटिस का स्टेज 1 क्या होता है। तो वीडियो के बिल्कुल अंत तक देखिएगा, इसको समझिएगा और इसमें एक्सरसाइज भी बताएंगे कि कैसे हम उसको घर बैठे ही ठीक कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर मुकेश कुमार और आप देख रहे हैं Sanjivani Health Solution. आज की इस वीडियो में हम meniscus tear, गद्दी का फटना और ऑस्टिओआर्थराइटिस ग्रेड 1 का एक्सरसाइज जो है उसके बारे में बताएंगे। लेकिन थोड़ा सा पहले हम समझ लें कि meniscus tear किसको कहते हैं या फिर गद्दी का फटना किसी को कहते हैं और हमारा जो ऑस्टिओआर्थराइटिस का ग्रेड 1 होता है उसे किसे कहते हैं। कि मैं थोड़ा सा मॉडल के रूप में बताऊं तो मॉडल में आप देख सकेंगे कि हमारा जो ये घुटना है, इस घुटने का जो ऊपर वाला भाग है वो फीमर है। थोड़ा सा आप समझ लें इसको, अगर इसको समझ लेंगे ना तो आपको आराम होगी कि आप जल्दी से रिकवर कर सकेंगे। इसको अगर नहीं समझे तो आप हो सकता है कि अपने घुटने के दर्द को लेकर के काफी परेशान रहेंगे। यह फीमर होता है, यह टिबिया होता है, फिबुला होता है। इसके बीच में आप देख सकेंगे कि यहाँ पर गैप होता है और जब एक्सरे में देखेंगे तो गैप होता है, लेकिन इसके अंदर एक गद्दी होती है जिसको हम मेनिस्कस कहते हैं। यह लेटरल साइड में जो होता है उसको लेटरल मेनिस्कस कहा जाता है और जिसको इधर जो दाहिना पैर का है ये बायां तरफ होगा तो उसको हम मेडियल मेनिस्कस कहते हैं। जब हमारा बॉडी वेट ज्यादा इस पर पड़ता है तो क्या होता है, यह गद्दी पर वेट ज्यादा होने की वजह से यह रगड़ खाने लगता है और धीरे-धीरे वह टीयर हो जाता है। टीयर का मतलब होता है कि वहां पर हल्का सा फटना या फिर ज्यादा फटना। यह तब हमें पता चल पाता है जब हम एमआरआई कराते हैं। तो अर्लियर स्टेज में अगर आप खेलने कूदने के क्रम में ऐसा हुआ है तब तो आप एमआरआई कराएंगे तो पता चलेगा कि meniscus tear हुआ है। लेकिन वही अगर लेट हो गया, जैसे कि meniscus tear हुआ था उसमें हो सकता है कि स्वेलिंग भी हुआ होगा आपको घुटने में, लेकिन जब आप उसे रेस्ट में दे दिए होंगे, 7 से 8 दिन कम से कम meniscus tear में आपको रेस्ट करना होता है। अगर स्वेलिंग होता है तो वहां पर हम आइस से सिकाई करते हैं, यानी कि बर्फ से सिकाई करते हैं। किसी भी पॉलीथीन यानी कि प्लास्टिक के थैली में आप आइस निकाल करके उसे सेक लेंगे तो वह कम हो जाएगा वहां पर स्वेलिंग, और उसे 7 से 8 दिन तक रेस्ट देंगे। उसके बाद धीरे-धीरे आप एक्सरसाइज करेंगे तो घर बैठे ही meniscus tear को ठीक कर सकेंगे। लेकिन बहुत सारे महिलाएं हैं जिनका एज ज्यादा हो चुका है और उनका कहना है कि गद्दी फटा हुआ है, तो उस गद्दी को भी वह मेनिस्कस को ही गद्दी कहा जाता है। और होता क्या है कि जब वह लेट से एमआरआई कराते हैं तो उनको meniscus tear तो दिखता है, लेकिन साथ ही साथ ऑस्टिओआर्थराइटिस भी दिखता है।
क्यों? क्योंकि वह meniscus tear शुरुआत में हुआ था, उन्होंने कभी डायग्नोसिस नहीं कराया, उस पर ध्यान नहीं दिया और जब उनका ज़्यादा बढ़ गया तब वह एमआरआई कराए तो पता चला कि meniscus tear हुआ है। एमआरआई में आपको meniscus tear पता चल पाएगा और ऑस्टियोआर्थराइटिस भी पता चल पाएगा, लेकिन एक्सरे में सिर्फ आपको ऑस्टियोआर्थराइटिस ही पता चल पाएगा। और उसी को हम अगर इग्नोर करते जाते हैं तो वह हमारा ग्रेड 1 से ग्रेड 2, ग्रेड 3 और ग्रेड 4 तक पहुंच जाता है। यह ग्रेड 1 से लेकर 4 तक पहुंचने में कम से कम 2 साल का समय लगता है। अगर इस बीच में आप सही से डायग्नोसिस करा करके एक्सरसाइज करना शुरू कर देंगे तो आप रिकवर कर सकते हैं, रिवर्स कर सकते हैं उसको। लेकिन अगर सही गाइडेंस में आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं तो वह ग्रेड बढ़ता ही जाता है और हम और भी ज़्यादा ग्रसित हो जाते हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस से। और फिर एक ऐसा नौबत आता है कि हमें डॉक्टर द्वारा बोला जाता है कि आपको बिना ऑपरेशन का कोई इलाज नहीं है। आप समझ गए होंगे कि पहले गद्दी का फटना या meniscus tear होना यह होता है, अगर तुरंत आप एमआरआई करा लिए तो, तो वहां पर पता चल गया, तो थोड़ा सा रेस्ट कर लिए तो, तो ठीक हो गया। लेकिन अगर आप उस चीज़ को इग्नोर किए और उसके बाद 6 महीना साल भर तक आप डॉक्टर को दिखाए और एमआरआई नहीं कराए तो वह जो meniscus tear हुआ था वह 6 महीने के बाद ऑस्टियोआर्थराइटिस में कन्वर्ट हो जाता है, यानी कि वह डेवलप कर जाता है ऑस्टियोआर्थराइटिस। तो इसको ठीक करने के लिए हम 3 या 4 एक्सरसाइज अगर डेली बेसिस पर करेंगे तो हम अपने घुटने के meniscus tear को और ऑस्टियोआर्थराइटिस के ग्रेड 1 को 100% घर बैठे ही ठीक कर सकेंगे। एक्सरसाइज करने के साथ साथ हमें कुछ खाने में भी बदलाव करना चाहिए। मैंने बहुत सारे वीडियो में बता रखा है कि अखरोट आप खा सकते हैं, बादाम खा सकते हैं, चिया सीड्स खा सकते हैं, साथ ही साथ दूध के साथ हल्दी आप ले सकते हैं। यह चारों चीज आप डेली बेसिस पर लें और एक्सरसाइज करें तो आप मुश्किल से 20 से 21 दिन में या फिर 30 दिन में आप अपने घुटने के दर्द को, खास करके ग्रेड 1 या meniscus tear को 100% ठीक कर सकते हैं। तो वैसे व्यक्ति जिनको 7 दिन 8 दिन के अंदर हुआ है और एमआरआई कराए हैं, एमआरआई में आपका पता चला है कि meniscus tear हुआ है, तो उन्हें तो कम्प्लीटली 8 से 10 दिन तक रेस्ट में रहना चाहिए और अगर स्वेलिंग है वहां पे तो आइस से सिकाई करना चाहिए। लेकिन वैसे आदमी जिनको meniscus tear हुआ था पहले और उसके बाद उन्होंने एमआरआई साल भर बाद कराया तो पता चला कि meniscus tear भी है और ऑस्टियोआर्थराइटिस भी है, तो हम उसको डायरेक्ट वे में कोई सिकाई करने की जरूरत नहीं है। अगर स्वेलिंग रहता है वहां पर अभी भी तो आप उसको हीटिंग पैड से या फिर गर्म पानी से सिकाई कर सकते हैं। बहुत सारे हमारे व्यूअर हैं जिन्होंने कमेंट किया है कि सर हमारा स्वेलिंग नहीं जा रहा है, स्वेलिंग नहीं जाने के लिए आप उसका कुछ उपाय कर रहे हैं।
तीन चार उपाय मैंने बता रखा है वीडियो में, मैं दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकेंगे और उसको आप अगर अप्लाई करते हैं तो 100% स्वेलिंग कम होगा। घुटने के दर्द में अगर स्वेलिंग भी है तो हमें बहुत सारे चीज़ को अप्लाई करना पड़ जाता है। पहला तो है कि आप उसको गर्म पानी से सेक सकते हैं, गर्म पानी में नमक डाल करके और उसे धो सकते हैं, दिन भर में दो बार जरूर करना है। अगर उससे नहीं कम हो रहा है तो आप वहाँ पे सेकाई कर सकते हैं हीटिंग पैड से। थोड़ा सा जैतून का तेल यानी कि ऑलिव ऑयल थोड़ा सा वहाँ पर लगा लें और उसके बाद फिर उसे हीटिंग पैड से सेकाई करें, उससे भी आपका बहुत हद तक स्वेलिंग कम हो जाएगा। अगर उससे भी स्वेलिंग कम नहीं हो रहा है तो मैं तीसरा उपाय भी वीडियो में ही बता रखा हूँ कि आप एलोवेरा जेल जो होता है, आप नॉर्मल जो एलोवेरा होता है उसके पौधा में से जो जेल निकाला जाता है उस जेल को निकाल करके अपने घुटने पर या फिर जहाँ पर स्वेलिंग है वहाँ पर लगाएं, पाँच मिनट तक रब करें और उसे दो तीन घंटा तक छोड़ दें, सूख जाता है, वह किसी तरह का नुकसान नहीं करता स्किन पे, लेकिन वहाँ पे स्वेलिंग हो गया था उसको बहुत हद तक कम कर देता है, ठीक कर देता है। तो स्वेलिंग को हम उस तरह से मैनेज कर सकते हैं। अब रह गई एक्सरसाइज की बात, तो एक्सरसाइज के रूप में हमें तीन से चार या मैक्सिमम पांच एक्सरसाइज डेली बेसिस पर करना होगा, तभी यह संभव है कि हम अपने घुटने के दर्द को और meniscus tear को या फिर ग्रेड वन जो ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है उसको हम हंड्रेड परसेंट ठीक कर सकेंगे। तो एक्सरसाइज कैसे करना है वह मैं बताता हूं। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा सभी एक्सरसाइज करेंगे। जब भी फुर्सत मिले आप एक्सरसाइज करें। हाँ, यह मैं जरूर बताऊंगा कि आप अगर एक्सरसाइज करेंगे और जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा फायदा आपको होगा। कभी-कभी ये लोग पूछते हैं कि सर कितना रिपीटेशन करना है। आप जब बैठे हैं, जब फुर्सत है आपको करें एक्सरसाइज, जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा फायदा होगा। और जब ऐसा होगा कि आपका हंड्रेड परसेंट ठीक हो गया तो फिर आप उसको कम कर सकते हैं और धीरे-धीरे करके एक्सरसाइज को बंद कर सकते हैं और हंड्रेड परसेंट आप अपने घुटने के दर्द को ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपका स्वेलिंग ठीक हो गया है और आपने सात दिन का बर्फ से सेकाई कर लिया है, उसके बाद यह एक्सरसाइज कर सकते हैं। या वैसे आदमी जिनका ऑस्टियोआर्थराइटिस या फिर meniscus tear छह महीना साल भर पहले हुआ था, एक महीना पहले भी हुआ था, तो वह भी इस एक्सरसाइज को सबसे पहले करेंगे। इसमें करना है क्या, जब आप सो के उठते हैं उस समय ही अपने पैर को दो तीन बार अपने पैर को किसी पिल्लो पर रख लें, ताकि मेरा उद्देश्य सिर्फ यही है कि मेरा जो एड़ी है, पैर का जो एड़ी है वह ऊंचा रहे थोड़ा सा, और उसके बाद अपने पंजे को, अपने पंजे को अपने तरफ खींचने की कोशिश करेंगे। ठीक है, अपने पंजे को अपने तरफ खींचने की कोशिश करेंगे और जितना तक हो सके वहां तक खींचेंगे और फिर रिलैक्स और फिर आगे की तरफ खींचेंगे। ये देखेंगे मेरा पूरा पैर सीधा होने के कगार पे है, यानी कि हम पूरे अपने इस पोजीशन में रहेंगे और इसे कम से कम पंद्रह से बीस बार या तीस बार करेंगे। जहां तक मेरा पैर खींचा रहा है उसको खींचेंगे और फिर आगे की ओर करेंगे।
ठीक है, यह पहला एक्सरसाइज होता है, चाहे ऑस्टियोआर्थराइटिस हो या फिर meniscus tear हुआ हो या फिर गद्दी फटा हो। पहला एक्सरसाइज ये है, यह हमको कम से कम 20 से 30 बार जरूर करना है। इसके बाद इसी को फिर से हम रोटेट करेंगे। आपने पहले भी बहुत सारे वीडियो में देखा होगा, मैं रिपीटेशन इसलिए करता हूं कि बहुत सारे लोगों ने अभी तक बहुत सारे वीडियो को नहीं देखा है, तो बार-बार मुझे यह बताना पड़ता है ताकि और भी लोगों तक पहुंच सके। तो यह अपने जो एंकल है उसको हम अपने क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे। पहले हम 10 बार कम से कम इस तरह से घुमाएंगे और 10 बार फिर एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे। ठीक है, इस तरह से सपोज कीजिए कि हम 10 बार एंटी क्लॉकवाइज घुमा लिए और 10 बार क्लॉकवाइज घुमा लिए, तो यह एक रिपीटेशन हुआ और इस तरह से कम से कम 10 रिपीटेशन करना है। तो इस तरह से 10 रिपीटेशन हमको करके उसके बाद फिर आप दूसरे को भी कर सकते हैं। दूसरे घुटने में भी अगर दर्द है तो दूसरे घुटने में भी इसी तरह से कर सकते हैं। यह दो एक्सरसाइज हो गया। अब तीसरा जो एक्सरसाइज है दोस्तों, इसके बाद जो तीसरा एक्सरसाइज करना है, इसके लिए हम दो पिलो लिए हैं और दो पिलो के बाद एक जो राउंड वाला पिलो होता है उसको भी मैं रख लिया हूं। अब अपने थोड़ा सा घुटने के नीचे मैं इसको रखूंगा और सिर्फ अपने पैर को, इस पैर में अगर प्रॉब्लम नहीं है लेफ्ट में तो हम इसको मोड़ भी सकते हैं या फिर सीधा भी रख सकते हैं, इसमें कोई इशू नहीं है। जिस पैर में हमको प्रॉब्लम है उस पैर को हम अपने घुटने को थोड़ा सा ऊंचा कर लेंगे। ऊंचा करने के बाद अपने पैर को फिर से ऊंचा करेंगे और अपनी तरफ खींचने की कोशिश करेंगे। ठीक है, फिर से हमको वही एक्सरसाइज करना है जो हम किए थे, एक नंबर एक्सरसाइज और दो नंबर एक्सरसाइज। 20 से 30 रिपीटेशन इसको भी करना है। हमारे घुटने के नीचे थोड़ा ऊंचा रहेगा और हम इसको इस तरह से करेंगे। अपने घुटने के नीचे से अपने एंकल को अपने तरफ खींचेंगे, आगे करेंगे और फिर 5 सेकंड तक रोकेंगे, उसके बाद फिर नॉर्मल, फिर से उठा, आगे पीछे, नॉर्मल। इससे भी हमको कम से कम 30 रिपीटेशन या फिर 50 रिपीटेशन यानी कि 30 बार या 50 बार कर लेना है। इसके बाद हमें यहाँ पे थोड़ा सा वेट देना है। हम इसको पूरा वेट अभी फिलहाल नहीं दे सकते हैं क्योंकि यहाँ पर meniscus tear हुआ था, तो हमको यहाँ पर धीरे धीरे वेट बढ़ाना है और यहाँ पर से सिर्फ इसको यहाँ पर वेट दे करके हम एक्सरसाइज को आगे करेंगे। दोस्तों, हमें चौथा एक्सरसाइज करने के लिए आपके पास नी कैप होगा, नी कैप ले सकते हैं और इस पर वेट डाल सकते हैं। वेट के रूप में मैं एक बोतल में पानी के रूप में यूज कर रहा हूँ, आप यह भी कर सकते हैं। अमेजोन या फ्लिपकार्ट पे बहुत सारे वेट का आता है एक बांधने का, 1 kg weight से हमें स्टार्ट करना है।
दोस्तों, हम वेट के लिए हम यहाँ पर बोतल का इस्तेमाल कर रहे हैं। इसमें एक बोतल पानी भरा हुआ है। आप अगर लेना चाहते हैं तो आप अमेजोन से वेट भी ले सकते हैं, जो कि इजीली अवेलेबल है।
एक के जी का वेट का दो दो मिलता है, आप वहां से खरीद सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूंगा ताकि आपको आसानी से मिल सके।
एक के जी वेट हम यहाँ पे डाल रहे हैं, ठीक है। नी कैप का इस्तेमाल कर लिए, यहाँ पर हम एक के जी वेट डाल दिए। अब इसके बाद देखेंगे कि हम जिस तरह से पहले एक्सरसाइज किए थे उसको करेंगे, ठीक है। और इस तरह से हम अपना पैर सीधा रखेंगे और फिर नॉर्मल, फिर से ऐसे सीधा करेंगे और फिर से नॉर्मल। इस दौरान हमें पंजा जो आगे पीछे करना है वो नहीं करना है, हम सिर्फ इसको थोड़ा सा वेट करेंगे, यानी कि यहाँ पर 10 सेकेंड 15 सेकेंड रोकेंगे, उसके बाद फिर नॉर्मल। फिर से इस पैर को सीधा करेंगे और 15 सेकेंड अगर रोक रहे थे तो उसको हम बढ़ाने की कोशिश करेंगे, 20 सेकेंड रोकेंगे, 30 सेकेंड रोकेंगे, उसके बाद फिर नॉर्मल। फिर से उठाया, फिर से नॉर्मल। इस तरह से हमें कम से कम 30 रिपीटेशन या 50 रिपीटेशन इसको भी कर सकते हैं। हो सकता है कि यहाँ पर थोड़ा सा आपका घुटने के पास दर्द और भी बढ़ सकता है, तो वह 2-3 दिन के लिए बढ़ सकता है। 3 दिन के बाद जो बढ़ा हुआ जो दर्द था वह स्वतः ठीक हो जाएगा। और धीरे-धीरे जब इसको आप रिपीटेट करेंगे, 15 दिन से लेकर के 20 दिन तक आप कर लेंगे तो आपका meniscus tear का जो प्रॉब्लम था वह 100% ठीक हो जाएगा। लेकिन वैसे लोग जिनका meniscus tear हुआ था, साल भर हो गया, 2 साल हो गया और ग्रेड 1 से लेकर के ग्रेड 2 तक हो गया, तो उन्हें 2-3 एक्सरसाइज और करना होगा, जिसको हम कहते हैं कि घुटने को स्ट्रेंथन करने के लिए, यानी कि मजबूती लाने के लिए एक्सरसाइज करना होगा। उसके लिए हमें क्या करना होगा, ये सारी एक्सरसाइज तो हम करेंगे ही करेंगे, साथ ही साथ हमारा एक जो टॉवेल को नीचे प्रेस करने के लिए होता है वह भी करेंगे। मैं बताता हूं कि कैसे करना है। आपने मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब तो किया है, लेकिन अगर ज्वाइन नहीं किया है तो वैसे मेंबर जो ज्वाइन करना चाहते हैं तो चैनल के जो सब्सक्राइब बटन है वहां पर ज्वाइन लिखा हुआ आ रहा है, आप वहां पे ज्वाइन कर सकते हैं। वैसे मेंबर जिनको जो ज्वाइन करते हैं चैनल को, उनके लिए स्पेशल बहुत तरह की सुविधाएं दी जाती है, आप उसका लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों, इसमें मजबूती लाने के लिए दाहिना पर मैं, मैं दिखा रहा था, तो मैं दाहिना तरफ इस तरफ मुड़ गया हूं ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि और हमें क्या करना है। तो कोई भी आपके पास टॉवेल है तो टॉवेल का रोल बना लेंगे, और नहीं तो फिर आप किसी भी सोफा वाले के पास जाकर के एक फोम का इस तरह से टुकड़ा ले लेंगे, घुटने के नीचे इसे रख करके और इसे अपने घुटने से नीचे प्रेस करेंगे। देखें जिस तरह से मैं प्रेस कर रहा हूं, ठीक है, इस तरह से प्रेस करेंगे, कम से कम 10 से 15 सेकेंड रोकेंगे, उसके बाद फिर नॉर्मल, ठीक है। फिर से हम प्रेस किए, पंद्रह सेकेंड रोके, उसके बाद फिर नॉर्मल। फिर से प्रेस किए, पंद्रह सेकेंड के जगह पर अब हम तीस सेकेंड रोकेंगे, उसके बाद फिर नॉर्मल। इस तरह से भी कम से कम हमें 30 से 40 रिपीटेशन कर लें। मैं तो कहता हूं कि शुरुआत में 10 से 20 रिपीटेशन करें, लेकिन आप 2 4 5 दिन अगर करते हैं उसके बाद फिर इसको 50 रिपीटेशन तक जरूर करें। समय लगेगा आधा घंटा से 45 मिनट ये पांचों एक्सरसाइज करने में आपको लगेगा, लेकिन इन पांचों एक्सरसाइज से आप अपने गद्दी का जो फटना कहते हैं कि हाँ हमारा गद्दी फट गया था, ऑस्टियोआर्थराइटिस 1 ग्रेड 1 और या फिर आपका meniscus tear हुआ था, यह पांचों एक्सरसाइज करके आप 100% अपने meniscus tear के प्रॉब्लम से और ऑस्टियोआर्थराइटिस का ग्रेड 1 से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल पर अगर आप नए हैं तो बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि भविष्य में आने वाला हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।